हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
रामदेवरा जाने वाले पैदल यात्रियों को पुलिस ने बांटे रिफ्लेक्टर, दी सड़क सुरक्षा की जानकारी। राजस्थान का कुंभ कहे जाने वाले लोक देवता बाबा रामदेव के मेले में श्रद्धालुओं का आना शुरू हो गया है। इस मेले में लाखों लोग पैदल रामदेवरा पहुंचते हैं, जिनमें से कई सड़क दुर्घटनाओं के शिकार हो जाते हैं। ऐसे में रात्रि में होने वाली सड़क दुर्घटना से बचाव के लिए बाड़मेर पुलिस ने श्रद्धालुओं को सड़क सुरक्षा को लेकर जानकारी दी। राजस्थान की सबसे बड़ी लोक देवता बाबा रामदेव जी के दर्शन के लिए हर साल लाखों श्रद्धालु देश के विभिन्न हिस्सों से पैदल संघ निकालकर बाबा रामदेवरा जैसलमेर पहुंचते हैं और ये सिलसिला पिछले कुछ दिनों से शुरू हो गया है, जो कि लोग अपने घरों से निकलकर कई सैकड़ों किलोमीटर पैदल सफर तय करके आने वाले दिनों में बाबा रामदेव पहुंचेंगे। आज रक्षाबंधन के दिन बाड़मेर एसपी मनीष अग्रवाल ने श्रद्धालुओं को उनकी सेफ्टी के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि किस तरह पैदल चलते समय रात में अंधेरे में उनके साथ कोई भी दुर्घटना ना घटे, इसके लिए उन्हें किस तरीके की सावधानियां बरतनी चाहिए। एसपी के साथ पूरा स्टाफ लोगों को ये समझाया कि किस तरीके का जैकेट्स रिफ्लेक्टर से अपनी सुरक्षा की जा सकती है। रात के समय में उसकी कोई भी आने जाने वाली वाहन को पता चल जाएगा कि यहाँ पर श्रद्धालु पैदल चल रहे हैं। जब श्रद्धालुओं को इसके बारे में बताया गया कि उन्हें इस तरीके से अपनी सुरक्षा करनी है, ये जानकर श्रद्धालु बड़े खुश हुए। साथ ही एसपी का और बाड़मेर पुलिस का धन्यवाद ज्ञापित किया। लोक देवता बाबा रामदेव जी के दर्शन के लिए उनके प्रति श्रद्धा रखने वाले लाखों लोग प्रतिवर्ष बाड़मेर के रास्ते रामदेवरा पैदल जाते हैं। इन यात्रियों की सड़क सुरक्षा को लेकर आज ग्रामीण पुलिस थाना के आगे बाड़मेर पुलिस अधीक्षक मनीष अग्रवाल ने यातायात के नियमों की जानकारी दी। साथ ही यात्रियों को रिफ्लेक्टर जैकेट पहनाए और उनके बैग पर रिफ्लेक्टर चिपकाए। इस कार्यक्रम में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रामेश्वर लाल मेघवाल, ग्रामीण थानाधिकारी किशन सिंह सहित पुलिस अधिकारी और जवान उपस्थित थे।
देखो जागरूक, बनो जागरूक।